आज मैं बनाने जा रही हूँ मेथी गोभी का बहुत ही अलग तरीक़ा से नाश्ता जो सबको पसंद आएगा। ये नाश्ता बनाना भी आसान है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। तो मैंने वीडियो के नीचे में लिंक को डाल रखा है, तो आप सीधे वहां से फेसबुक और इंस्टाग्राम पर जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मैं रेसिपी को शुरू करती हूँ। यहाँ पर मैंने सौ ग्राम मेथी का पत्ता लिया है और इसे मैंने अच्छे से धो लिया था। धोने के बाद इसका जो पत्ता है सिर्फ मैंने वो लिया है, इसका डंठल वगैरह है जो निकाल लिया है। तो यहाँ पर मैंने इडली का स्टैंड लिया है और थोड़ा थोड़ा मेथी मैं इस पर रख देती हूँ और साथ में मैं रखूँगी यहाँ पर गोभी का टुकड़ा। तो मैंने गोभी को पहले से ही अच्छे से धोकर साफ़ करके और इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया है ताकि ये आसानी से इसमें पत्ता के साथ ये पक जाए। और यहाँ पर एक आलू को मैंने धोकर और पतले पतले पीसेस में इसे काट लिया है, इसे भी मैं रख देती हूँ। आप चाहे तो आलू नहीं डालना चाहते हैं तो आप सिर्फ गोभी और मेथी का भी ये नाश्ता बना सकते हैं। तो यहाँ पर सेम तरीक़ा से मैंने तैयार कर लिया है और यहाँ पर पानी को गर्म होने के लिए मैंने रख दिया था। तो एक करके स्टैंड को मैं अंदर रख देती हूँ और कम गैस पर इसे पंद्रह मिनट के लिए स्टीम होने के लिए ढक देती हूँ। पंद्रह मिनट हो गया है और ये देखिए अच्छे से ये पक गया है, बिल्कुल भी कच्चा वगैरह नहीं है। तो मैं आपको चेक करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए आलू है जो पक गया है। अगर आपको कुछ भी डाउट वगैरह लग रहा है कि ये कच्चा है, अच्छे से नहीं पका है, तो पाँच मिनट के लिए इसे ढक्कन से ढक दीजिए, ये अच्छे से पक जाता है। तो मैं इसे ठंडा होने के बाद निकाल लूँगी। तो यहाँ पर ये है जो ठंडा हो गया है, तो इसे मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखिए, तो इसमें मैं डालूँगी बारीक कटा हुआ धनिया। अब मैं इसमें डालूँगी सूखा मसाला। तो आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें हल्दी पाउडर और आधा चम्मच मैंने भुंजा हुआ मसाला डाला है। अगर आपके पास भुंजा हुआ मसाला नहीं है तो इसके जगह आप लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। और इसमें मैंने डाला है गोलकी जीरा का पाउडर। स्वाद अनुसार मैंने इसमें नमक डाला है और एक चम्मच मैंने इसमें बेसन डाला है और एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें ये सूजी डाला है। ये मैंने अदरक लहसुन और हरा मिर्च का पेस्ट डाला है।
अब सबको मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। तो सूजी आप ज़रूर डालिएगा, सूजी अगर नहीं है तो उसके जगह आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर अच्छे से मिला लिया है और हाथ पर थोड़ा सा तेल लगा लिया है। तेल से ये जल्द ये हाथ पर भी चिपकता नहीं और अच्छे से ये बन जाता है। तो आप चाहे तो अपने मनपसंद इस शेप वगैरह दे सकते हैं। मैं इस तरह से इसे बना रही हूँ, ये देखिए। और सेम तरीक़ा से मैं तैयार कर लेती हूँ। तभी विंटर सीजन है और मेथी भी मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो घर पर आप लाकर मेरी इस रेसिपी को आप घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा। बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैंने सारा तैयार कर लिया है और तेल को गर्म होने के लिए भी मैंने रख दिया था। तो मैं एक करके मैं इसमें डालते जाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने सारे डाल दिया है और गैस को बिल्कुल मैंने कम रखा हो। तो ऊपर से ये हो गया है तो मैं इसे दूसरी तरफ पलट लेती हूँ और इसी तरह से उलट पलट कर मैं इसे पकने दूँगी। तो गैस को ज़्यादा ना रखें, अगर ज़्यादा रखिएगा तो ये कच्चा ही रह जाएगा, फिर खाने में ये टेस्टी नहीं लगेगा। तो ये देखिए दोनों तरफ ही अच्छे से हो गया है। तो मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पर इसे निकाल लिया है और यहाँ पर मैंने इसे टमाटर सॉस के साथ सर्व किया है। तो मेरी बेटी को ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है, तो इसीलिए ये आज टेस्ट करके दिखा रही है। तो इसे टमाटर सॉस के साथ ही पसंद आता है। आप चाहे तो अपने मनपसंद चटनी सॉस किसी के साथ भी इसे आप खा के देखिए, आपको ये भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो आप भी अपने बच्चों के लिए घर पर ये इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके भी बच्चों को बहुत पसंद आएगा। ये मेथी का जो नाश्ता है खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है।
तो बच्चों को मेथी खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है। तो आप इस रेसिपी को एक बार घर पर मेरे तरीके से ट्राई करके देखिएगा, आपका भी बच्चा ये खाएगा, क्योंकि ये खाने में इतना टेस्टी है कि मेरी भी बेटी ये खाती है। तो इसलिए मैंने इस रेसिपी को आप लोगों के साथ शेयर किया है। तो एक बार मेरे तरीके से आप घर पर ट्राई कीजिएगा और फिर मुझे बताइएगा। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।